नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel KPS the education Adda में। साथियों, पिछली क्लास में हमने चर्चा की थी मुगल साम्राज्य के शासकों के बारे में। आज हम उन शासकों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला जो शासक है या मुगल साम्राज्य की जिसने स्थापना की थी वह कौन है? बाबर हैं। तो आज हम चर्चा करते हैं बाबर के बारे में। चलिए आज का क्लास हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आता है मुगल साम्राज्य की स्थापना कैसे हुई। तो मुगल साम्राज्य की स्थापना 1526 ईस्वी में बाबर ने की है। बाबर ने इब्राहिम लोदी के साथ एक युद्ध हुआ है जो पानीपत का प्रथम युद्ध के नाम से जाना जाता है। उस युद्ध में बाबर की विजय हुई और वहीं इब्राहिम लोदी हार गया और दिल्ली सल्तनत का अंत हो गया। और उस विजय के बाद बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना की। चलिए शुरू करते हैं बाबर के बारे में। तो तो बाबर का जो जन्म हुआ था वह कहाँ हुआ था? ट्रांसऑक्सियन के एक छोटे से राज्य फरगना में हुआ था। तो बाबर का जन्म कब हुआ था? चौदह फरवरी सन चौदह सौ तिरासी ईस्वी को ट्रांसऑक्सियन के एक राज्य है छोटा सा, वहाँ फरगना राज्य में हुआ था। इनके पिताजी का क्या नाम था? उमर शेख मिर्जा था और माता का नाम कुतलुग निगार खानम था। बाबर बाबर क्या थे? बाबर जो थे तैमूर के पांचवें वंशज थे, इसीलिए इस पूरे साम्राज्य को तैमूरियन साम्राज्य भी कहा जाता है। जो बाबर का पूरा नाम है वह क्या है? जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर है। बाबर की माता का नाम कुतलुग निगार खानम है और वह चंगेज खां के वंशज से हैं और बाबर के पिता जो हैं वह तैमूर वंशज से हैं। वहीं बात करते हैं बाबर के, तो बाबर ने अपनी आत्मकथा किसमें लिखी? तुर्की में लिखी। तुजुके बाबरी नाम से अपनी आत्मकथा लिखी लिखी है। इसको बाबरनामा भी कहते हैं। चलिए अगला पॉइंट है कि चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में बाबर क्या बैठा था? अपने अपने राज्य राज्य में फरगना में गद्दी पर बैठा था। वही चौदह चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में बारह वर्ष की अल्पायु में फरगना राज्य में गद्दी पर बैठा था। वहीं बात करते हैं बाबर की, तो पंद्रह सौ अठारह और पंद्रह सौ उन्नीस में बाबर ने भेरा के शक्तिशाली दुर्ग को जीत लिया था। तो बाबर ने पंद्रह सौ अठारह और पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में भेरा के शक्तिशाली दुर्ग को जीत लिया था। वहीं बात करते हैं पंद्रह सौ अठारह उन्नीस के बाद बाबर ने क्या किया था? सिंध नदी पार करके पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। वहां पर बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा हराया था या इब्राहिम लोदी की इस युद्ध में मृत्यु हो गई थी। तो इस युद्ध में क्या हुआ था? बाबर ने बारह हजार लोगों की सेना लेकर क्या सिंध नदी को पार किया था। इसके बाद क्या हुआ था? पानीपत का प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी मारा गया था। इसी के साथ क्या हुआ था? दिल्ली सल्तनत का अंत हो गया और लोधी साम्राज्य की कमर जो है टूट गई थी। इस युद्ध में बाबर ने क्या किया था? तोपों का प्रयोग किया था, या सबसे पहले तोपों का प्रयोग किसने शासक ने किया था? बाबर ने किया था। ठीक है, वहीं अगर अगला युद्ध हुआ था, अगला युद्ध हुआ था बाबर का खानवा का युद्ध हुआ था। वह कब हुआ था? पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था। सोलह मार्च पंद्रह ईस्वी में खानवा का युद्ध हुआ था बाबर और राणा सांगा के मध्य। अगर बात करते हैं उसके अगला युद्ध हुआ था चंदेरी का युद्ध हुआ था 29 जनवरी 1528 ईस्वी को। किसके बीच में? बाबर और बाबर और मेदिनी राय। मेदिनी राय क्या था? एक राजपूत शासक था। वही बात करते हैं खानवा का युद्ध हुआ था, वह किसके मध्य हुआ था? बाबर और राणा सांगा के मध्य हुआ था पंद्रह ईस्वी में। इस युद्ध में क्या हुआ था? राणा सांगा राणा सांगा एक कुशल शासक था और इस युद्ध में राणा सांगा की क्या हुई थी? हार हुई थी। और चंदेरी का जो युद्ध हुआ था ये बाबर और मेदिनी राय, मेदिनी राय एक राजपूत शासक था और राजपूत शासकों का एक कुशल नेतृत्वकर्ता भी था मेदिनी राय। तो मेदिनी राय की क्या हुई गई थी? हार हो गई थी और बाबर इस युद्ध को जीत गया था। चंदेरी का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह ईस्वी में। भाई अगर बात करते हैं पंद्रह ईस्वी में भी एक युद्ध लड़ा था बाबर ने। भाई कौन सा युद्ध था? घाघरा का युद्ध। घाघरा का युद्ध पांच मई पंद्रह ईस्वी को हुआ था, बाबर और अफगानों के मध्य हुआ था। वहीं बात करते हैं अगर बाबर, जब बाबर ने भारत, जब बाबर ने भारत के बारे में किस तरह सोचा, बाबर ने सुन, बाबर ने सुना था कि मध्य एशिया, मध्य एशिया में एक एक देश है भारत, वह वह जो राज्य, वह जो देश है वह क्या है? एक सोने चांदियों से समृद्ध है। बाबर जो है वह भारत के धन धान्य से आकृष्ट होकर उसने भारत की ओर क्या कदम रखा। बाबर की जो भारत विजय की जो आकांक्षा थी वह क्या थी? उसे काबुल से बहुत कम आमदनी प्राप्त हुआ करती थी। बाबर के आक्रमण के समय भारतीय राज्य, भारतीय राज्य जो है उनपे कौन कौन शासक थे? सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली दिल्ली की। तो दिल्ली सल्तनत का जो शासक था वह कौन था? इब्राहिम लोदी था, जिसके मध्य क्या पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। दूसरी बात करते हैं एक सिंध प्रांत था, सिंध प्रांत में शाहबेग अरमून शासक थे। वही बात करते हैं कश्मीर में, कश्मीर में मोहम्मद शाह थे। मालवा का जो शासक था वह महमूद शाह द्वितीय था। वही बात करते हैं बंगाल का, बंगाल का शासक था नुसरत शाह थे। वही मालवा की, गुजरात की बात करते हैं, गुजरात, गुजरात पर जो शासक था वह कौन था? बहादुर शाह था। वहीं अगर बात करते हैं मेवाड़ की, मेवाड़ पर शासन किसका था? राणा सांगा का था। वहीं बात करते हैं अगर विजयनगर की, विजयनगर पर जो शासक था उस समय कृष्णदेव राय थे। वहीं ये थे कुछ बाबर के महत्वपूर्ण पॉइंट थे, ठीक है। वहीं अगर बात करते हैं बाबरनामा, तो बाबरनामा का जो सबसे पहले अनुवाद किया गया था वो किसमें किया गया था? फारसी भाषा में। तो फारसी भाषा में बाबर का जो अनुवाद किया गया था वह अकबर के समय किया गया था। किसने किया था? पायदा खान ने किया था। पायदा खान के बाद अब्दुल रहीम खान खाना ने भी इसका फारसी में अनुवाद किया था, जिसको 1590 ईस्वी में किया था। तो सर्वप्रथम अगर बात करते हैं, सर्वप्रथम फारसी में अनुवाद किसने किया था? पायदा खान ने किया था। उसके बाद किसने किया था? अब्दुल रहीम खान खाना ने किया था।
ठीक है भाई, अगर बात करते हैं फारसी से इंग्लिश में, फारसी से अंग्रेजी में जो बाबरनामा का जो अनुवाद किया था वह किसने किया था? तो तीन व्यक्ति थे। कौन कौन थे? लीडन, अर्सकिन एवं एलिकिन ने 1826 ईस्वी में इसका अंग्रेजी अनुवाद किया था। वहीं अगर बात करते हैं बाबर की, तो बाबर की अगर बा, बाबर की बात कर रहे हैं तो इसके बाबर के कुल चार पुत्र थे। कौन कौन थे? हुमायूं, कामरान, अस्करी और हिंदाल थे। वहीं बाबर की एक पुत्री थी जिसका नाम गुलबदन बेगम था। वहीं अगर बात करते हैं बाबर की मृत्यु, बाबर की जो मृत्यु हुई थी वह कब हुई थी? 1530 ईस्वी में हुई थी। अगर बात करते हैं बाबर का मकबरा, तो सबसे पहले बाबर का मकबरा कहाँ था? आगरा में था। अगर बाबर ने, क्योंकि बाबर ने जो राजधानी अपनी बनाई थी वह आगरा को राजधानी बनाया था। और बाद में एक नोट प्राप्त हुआ जिसके अनुसार बाबर का बाबर का जो मकबरा है वह कहाँ? काबुल में बनवाया गया था। ठीक है, ये थे बाबर के बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट। अगर बात करते हैं बाबर के जो चार युद्ध थे, मुख्य चार युद्ध थे, इन युद्धों को याद करने के एक ट्रिक हम बता देते हैं। क्या था? सबसे पहला युद्ध हुआ था पानीपत का युद्ध 1526 में, दूसरा हुआ था खानवा का युद्ध 1527 में, तीसरा हुआ था चंदेरी का युद्ध 1528 में, चौथा हुआ था घाघरा का युद्ध पंद्रह ईस्वी में। भाई इसके लिए ट्रिक ये बना देते हैं कि बाबर ने 26 में पानी पिया, 27 को खाना खाया, 28 में चाय पीकर और 29 को घर चला गया। क्योंकि 26 में 1526 ईस्वी में किसका युद्ध हुआ था? पानी का, पानीपत का युद्ध हुआ था, तो 26 में पानी पिया, मतलब 1526 ईस्वी में पानीपत का युद्ध हुआ था। दूसरा क्या है? खानवा का युद्ध कब हुआ था? 1527 में। 27 में क्या खाना खाया, तो 1527 में खानवा का युद्ध हुआ था। तीसरा युद्ध हुआ था 1528 ईस्वी में चंदेरी का युद्ध, तो 28 में चाय पी और 29 को क्या हुआ था? घाघरा का युद्ध हुआ था। 1529 में घाघरा का युद्ध हुआ था। इसके लिए कह सकते हैं कि 29 को घर चला गया। 26 को पानी पिया, 27 को खाना खाया, 28 को चाय पीकर और 29 को घर चला गया था। ये थे कुछ बाबर के युद्ध हुए थे जो कुछ महत्वपूर्ण युद्ध थे, जिनके बारे में एक महत्वपूर्ण ट्रिक हमने आपको बता दी थी। इससे आप अब युद्ध के बारे में नहीं भूलते भूलेंगे। ठीक है, जिन पॉइंटों को हमने बताया ये पॉइंट आप सब लोग नोट कर सकते हैं या इसका स्क्रीनशॉट आप सब लोग ले सकते हैं। आज हमने चर्चा की थी साथियों किसके बारे में? बाबर के बारे में। इसके बाद अगला शासक कौन है? हुमायूं। तो हुमायूं कब गद्दी पे बैठा था? हुमायूं गद्दी पे बैठा था बाबर की मृत्यु के बाद 1530 ईस्वी में गद्दी पर बैठा था। इसके अनुसार क्या था कि जो चार पुत्र थे, चारों पुत्रों को बाबर ने क्या किया था? अलग अलग राज्य सौंप दिए थे। ठीक है, इसकी चर्चा क्या करेंगे जब हम हुमायूं को शुरू करते हैं, दूसरी जब हम द्वितीय शासक को शुरू करते हैं, शुरू करेंगे अगली वीडियो में, तब हम आपको बताएंगे कि बाबर ने जो चारों पुत्रों को कौन कौन सा क्षेत्र दिया था। ठीक है साथियों, तो यदि आपको यही वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए तथा अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। साथियों, एक महत्वपूर्ण सूचना यह भी है कि 30 अगस्त को हम लाइव सेशन लेकर आ रहे हैं गणित का। ठीक है, 30 अगस्त को देखना ना भूलें, जिसकी समय आप समय अवधि आपको बता दी जाएगी कि किस समय रहेगा। करीब आप मान लीजिए कि दो घंटे का सेशन रहेगा।